नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। झारखंड प्रदेश कांग्रेस को एक बड़ा झटका लगा है। सिंहभूम से सांसद और झारखंड पूर्व सीएम मधु कोड़ा की पत्नी गीता कोड़ा कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुई। बताया जा रहा है कि बीते कुछ दिनों से वो गठबंधन से नाराज चल रही थी। बाबूलाल मरांडी ने गीता कोड़ा का स्वागत करते हुए कहा कि वह किसी पहचान की मोहताज नहीं है। गीता कोड़ा दो बार विधायक रही हैं, सांसद बनी और काम कर रही हैं। वह कांग्रेस की कार्यकारी अध्यक्ष भी रही हैं। देश में नरेंद्र मोदी के काम की गीता कोड़ा जी ने प्रशंसा की है। उनके काम से प्रभावित होकर ही वह भाजपा में शामिल हुई हैं। गीता के योगदान से कोल्हान ही नहीं पूरे झारखंड में भाजपा एक नई ताकत और नई ऊर्जा के साथ काम करेगी। अब झारखंड की चौदह लोकसभा सीटें भाजपा के खाते में आएंगी। हम नरेंद्र मोदी के खाते में झारखंड की सभी सीटें देंगे। रांची में बीजेपी पार्टी ऑफिस में प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने उनका पार्टी में स्वागत किया। इस दौरान नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी भी मौजूद रहे। गीता कोड़ा 2009 से 2019 तक दो बार विधायक रह चुकी हैं। वो पहली बार सिंहभूम लोकसभा सीट से सांसद चुनी गई। मधु कोड़ा सितंबर 2006 से अगस्त 2008 तक झारखंड के मुख्यमंत्री रहे थे। लंबे समय से गीता के भाजपा में आने की चर्चा थी, लेकिन पहले उन्होंने इन संभावनाओं से इनकार कर दिया था। पिछले दिनों कांग्रेस को झारखंड में विधायकों के असंतोष का भी सामना करना पड़ा था। पार्टी के 12 विधायक अपने खेमे के विधायकों को मंत्री नहीं बनाए जाने से नाराज थे। दरअसल 16 फरवरी को चंपई सोरेन ने कैबिनेट के विस्तार में कांग्रेस कोटे से उन्हीं चार विधायकों को मंत्री बनाया गया था, जो इसके पहले की हेमंत सरकार में मंत्री थे। इसी बात से नाराज विधायक दिल्ली पहुंचे और हाईकमान से मुलाकात की थी। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।